नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सोनू सिंह और आप देख रहे हैं सोनू सिंह पीपीटी वाले। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं project life cycle. Project life cycle जो ये टॉपिक है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट में दिया था, तो मतलब इंपॉर्टेंट टॉपिक लगता है और वैसे भी है इंपॉर्टेंट टॉपिक, ऐसे कुछ नहीं है। तो आपके सिलेबस में है तो ज़रूर क्लास तक देखना इस वीडियो को, ताकि आप इस टॉपिक को अच्छे से समझ पाओ। तो स्टार्ट करते हैं प्रोजेक्ट लाइफ cycle के कंसेप्ट से। Concept of project life cycle. Project life cycle is a framework for managing any type of project. अब मतलब एक एग्जांपल देता हूं आपको कि कोई भी कंपनी होती है ना, तो उसके पास डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट्स आते हैं, ठीक है। मतलब प्रोजेक्ट को एक तरह से काम मान लो आप, कुछ काम आता है कंपनी के पास कि इतने श-, इतने पीरियड ऑफ टाइम के अंदर आपको ये काम कंप्लीट करना है। तो प्रोजेक्ट लाइफ cycle एक फ्रेमवर्क होता है जो बताता है कि कैसे उस प्रोजेक्ट को करना है, कैसे उस प्रोजेक्ट को मैनेज करना है, ठीक है। It is a four step process. ये एक चार स्टेप की प्रोसेस होती है। कोई भी प्रोजेक्ट मैनेजर होगा या जो भी लीडर बोल लो, उसको चार स्टेजेस ये पूरी करनी पड़ेंगी अपना प्रोजेक्ट लाइफ cycle कंप्लीट करने के लिए। Standard process by which terms achieving project success. तो ये एक स्टैंडर्ड प्रोसेस बताई गई है जहां पे प्रोजेक्ट सक्सेस को देखा जाता है कि प्रोजेक्ट सक्सेस कैसे होगी, ठीक है, कैसे प्रोजेक्ट को सक्सेस तक पहुंचाना है, ठीक है। Manage by a project manager also called leader. तो ये मैनेज की जाती है प्रोजेक्ट मैनेजर के द्वारा, जिसको हम लीडर भी कहते हैं। तो भाई कोई भी अगर कंपनी के पास काम आ रहा है तो उस पर्टिकुलर काम के लिए एक प्रोजेक्ट मैनेजर असाइन कर दिया जाता है कि आप इस काम को देखोगे देखोगे, ठीक है। Help in setting specific goals and specific solution for specific problems. अभी क्या होता है, कोई भी कंपनी के पास काम आ रहा है तो वो एक मतलब उस काम के लिए वो गोल बना लेती है कोई भी कंपनी, या प्रोजेक्ट मैनेजर जो असाइन किया जाता है वो उस काम के लिए गोल बना लेता है। तो ये प्रोजेक्ट लाइफ cycle के द्वारा हम गोल बना सकते हैं प्रोजेक्ट के लिए, हमें गोल अचीव, अचीव करने के लिए हमें गोल सेट कर दे सकते हैं प्रोजेक्ट लाइफ cycle के द्वारा। नेक्स्ट है प्रोसेस या phases of project life cycle की चार फेजेस होते हैं इसमें। क्या क्या होते हैं phases? Project initiation, project planning, project implementation and project closure या टर्मिनेशन। क्लोजर और टर्मिनेशन सेम चीज होती है, मतलब सेम ही होती है लगभग। तो यहाँ पे चार स्टेप है यहाँ पे प्रोजेक्ट लाइफ cycle के। इनिशिएशन मतलब स्टार्टिंग का फेज हो गया होगा, प्लानिंग का मतलब प्लानिंग करना, इंप्लीमेंटेशन कैसे उसको लागू करना है और कैसे उसको क्लोज करना है। तो डिटेल में पढ़ लेते हैं इन फेजेस को ताकि और अच्छे से क्लियर हो जाए। फर्स्ट है प्रोजेक्ट इनिशिएशन या कंसेप्चुअलाइजेशन। इसका पर्पस क्या होता है? डिफाइन एंड ऑथराइज प्रोजेक्ट, कि प्रोजेक्ट जो भी कंपनी के पास प्रोजेक्ट आया हुआ है उसको मतलब समझे कंपनी कि एक्चुअल में प्रोजेक्ट है क्या, क्योंकि जब तक वो प्रोजेक्ट को समझेगी नहीं वो कर नहीं पाएगी उस प्रोजेक्ट को, ठीक है। Info-, information included are purpose, vision, mission. इसके अंदर हम उस प्रोजेक्ट का पर्पस देखते हैं कि प्रोजेक्ट किस लिए करना है हमें, इसका क्या पर्पस है, क्या उसका विजन है, अल्टीमेट हमारा गोल क्या है, क्या मिशन है उस प्रोजेक्ट का, उस प्रोजेक्ट करने के बाद हम क्या पहुंचेंगे, कौन सी उस पर पहुंचेंगे, है ना, ये सारी चीजें देखना।
Objective and success criteria, objective decide करना है कि उस प्रोजेक्ट के अंदर क्या-क्या ऑब्जेक्टिव्स ऐसे हैं, क्या-क्या उद्देश्य हैं जो हम फुलफिल करने वाले हैं, क्या सक्सेस क्राइटेरिया होगा कि कहाँ पे प्रोजेक्ट खत्म होगा कि हम बोल सकते हैं कि हमारी ये सक्सेस है। शेड्यूल एंड बजट कि किसके बाद कौन सा काम होगा, क्या-क्या काम की मतलब शेड्यूल होगा, कैसे कैसे बजट बनेगा, कितना हमारे पास पैसा है उस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने के लिए। Name and authority of sponsor कि कौन उस प्रोजेक्ट को स्पॉन्सर कर रहा है, अगर हम कहीं बाहर से स्पॉन्सरशिप ले रहे हैं तो कौन उस प्रोजेक्ट को स्पॉन्सर कर रहा है। Checks the resources available with the organisation. अब जो भी प्रोजेक्ट आया है किसी भी कंपनी के पास तो अपने रिसोर्सेज भी तो देखेगी ना वो कंपनी कि मेरे पास इतने रिसोर्सेज हैं, मेरे को ये प्रोजेक्ट करने के लिए इनफ है कि नहीं है, ठीक है। तो प्रोजेक्ट इनिशिएशन में हम ये सारी चीज़ें देखते हैं, जो भी हमारे पास प्रोजेक्ट आया उसको खोल के और देखते हैं कि प्रोजेक्ट एक्चुअल में है क्या, समझे। सेकेंड फेज आ गया यहाँ पे project planning. Determine approach you will take and define all the details of how the project will be done. अभी हमने इनिशिएशन में क्या किया कि प्रोजेक्ट को समझ लिया कि प्रोजेक्ट एक्चुअल में है क्या। अभी प्रोजेक्ट प्लानिंग में हम क्या करने वाले हैं, प्रोजेक्ट प्लानिंग में हम ये देखेंगे कि प्रोजेक्ट को करना कैसे है। अभी हमने रिसोर्सेज वगैरह देख लिए थे इनिशिएशन फेज में, अब प्लानिंग में हम ये प्लान करेंगे कि प्रोजेक्ट को आगे कैसे बढ़ाना है। Planning is divided into two parts. यहाँ पे दो तरीके की प्लानिंग हो सकती है, स्ट्रेटेजिक प्लानिंग या इंप्लीमेंटेशन प्लानिंग। जिसमें से स्ट्रेटेजिक प्लानिंग होती है develop overall approach for the project, कि ओवरऑल जो इसका अप्रोच है कि कैसे उसको काम को करना है, उसको एक अप्रोच देंगे हम ओवरऑल कि किस अप्रोच को हमें फॉलो करके इस पूरे प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना है, ठीक है। और इंप्लीमेंटेशन प्लानिंग होती है figure out all the details of how the project will be done, कि कैसे वो प्रोजेक्ट कंप्लीट होगा, कि वन बाय वन एक एक स्टेप बाय स्टेप हमें च-, सोच के चलना है इंप्लीमेंटेशन फेज में कि इस प्रोजेक्ट की हम प्लानिंग कर लेंगे, ठीक है, आगे हम इस प्रोजेक्ट को करेंगे तो इस स्टेप के बाद क्या करेंगे, इस स्टेप के बाद क्या करेंगे, वो सारा इंप्लीमेंटेशन प्लानिंग में आ जाता है। स्ट्रेटेजिक प्लानिंग में हम ओवरऑल देखेंगे कि ओवरऑल हमें क्या अप्रोच इसको फॉलो करनी है, ठीक है। तो ये होता है प्रोजेक्ट प्लानिंग कि किसी भी प्रोजेक्ट को इनिशिएट करने के बाद आप उसकी प्लानिंग करोगे कि कैसे उस प्रोजेक्ट को आप करने वाले हो। नेक्स्ट स्टेप आ जाता है यहाँ पे प्रोजेक्ट एग्जीक्यूशन या इंप्लीमेंटेशन। इसका क्या पर्पस होता है मैं बता दूं पहले इसका मतलब क्या होता है। प्रोजेक्ट एग्जीक्यूशन का मतलब होता है आपने भाई इनिशिएट कर दिया प्रोजेक्ट, उसकी प्लानिंग कर ली कि कैसे उसको करना है, अब भाई बारी आई है उस काम को करने की, असल में लागू करने की, इंप्लीमेंट करने की, ठीक है। इसका पर्पस होता है carry out activities defined during planning phase, कि जो भी एक्टिविटीज आपने प्लानिंग फेज में डिफाइन की है उसको अब करने की बारी है, ठीक है, उसको करके देखो एक बार। Most of the resources are used here only, time, money, people. यहाँ पे क्या होता है, टाइम यूज होता है, मनी यूज होता है, पीपल यूज होता है, क्योंकि इनिशिएशन और प्लानिंग में हमारे ज्यादा रिसोर्सेज यूज नहीं हुए हैं।
हम वहाँ पे जस्ट एक प्लानिंग कर रहे हैं, जस्ट उस प्रोजेक्ट को समझ रहे हैं, लेकिन इंप्लीमेंटेशन या एग्जीक्यूशन फेज में हम जो टाइम, मनी और पीपल जो भी हमारे पास रिसोर्सेज हैं उसको हम यूज कर रहे हैं, एक्चुअल में उस प्रोजेक्ट को कर रहे हैं, ठीक है। Here a track record needs to be maintain to check progress and for adjusting plan according to the needs, also called monitoring and control. अभी क्या होगा, प्रोजेक्ट जैसे जैसे हम कर रहे हैं तो उसके हिसाब से हमें क्या करना पड़ेगा, एक ट्रैक रिकॉर्ड बनाना पड़ेगा, ठीक है, कि कितना वो प्रोजेक्ट कंप्लीट हुआ, जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स थे, जो भी हमारे प्लान्स थे, उसके हिसाब से वो बन रहा है कि नहीं बन रहा है, या उसके हिसाब से वो प्रोजेक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। उसको मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल भी कहते हैं। उसको देखेंगे उसी टाइम पे, अगर कुछ गलत है तो उसी टाइम पे उसको सुधार करेंगे। वो सारा आ जाता है हमारा प्रोजेक्ट एग्जीक्यूशन या इंप्लीमेंटेशन फेज में। लास्ट स्टेप होता है यहाँ पे प्रोजेक्ट क्लोजर या टर्मिनेशन। तो प्रोजेक्ट अब एंड पे आ गया है, हमने भाई एग्जीक्यूशन वगैरह सब कर दिया, सब प्रोजेक्ट एकदम टनाटन हो गया, बन के रेडी हो गया। अब उसका क्लोजर करना है, ठीक है। कोई भी एक काम है, प्रोजेक्ट को मैंने स्टार्टिंग में बताया था, कोई भी एक काम है, formal closure of project is done here. अब इस स्टेप में क्या होता है, फॉर्मल क्लोजर होता है, एक फॉर्मेलिटीज कुछ पूरी करनी पड़ती है। क्या वो फॉर्मेलिटीज होती हैं? Key activities performed are verify the completion criteria are met. जो भी कंप्लीशन हमारा क्राइटेरिया था स्टार्टिंग में हमने प्लानिंग फेज में कोई क्राइटेरिया सेट किया होगा, सक्सेस क्राइटेरिया जो जिसे कह सकते हैं, वो अगर पूरा हो रहा है कि नहीं हो रहा है वो चेक करना कि जो हमने सेट किया था प्लानिंग फेज में वो हुआ है कि नहीं हुआ है। क्रिएट क्लोजर रिपोर्ट। अब भाई हम अपना प्रोजेक्ट कंप्लीट तो कर लिया, अब मैनेजमेंट के पास हम लेके जाएंगे कंपनी में वापस, तो हम पूरा चिट्ठा खोल के थोड़ा ना रख देंगे, हम उनको एक रिपोर्ट देंगे ना, चार पांच पन्ने की या जितनी पन्ने की रिपोर्ट होगी वो उनको पकड़ाएंगे, हाँ भाई हमारा ये प्रोजेक्ट था, ये इसकी रिपोर्ट है, हमने क्लोज कर दिया है, प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया है, ठीक है। तो हम रिपोर्ट बनाएंगे at the end. And last step होता है परफॉर्म प्रोजेक्ट पोस्टमार्टम। अब पोस्टमार्टम करना बहुत ज़रूरी होता है। भाई तुमने प्रोजेक्ट क्लोज तो कर दिया, ऐसे कैसे क्लोज कर दिया, अब उसके बारे में मतलब थोड़ी और एनालिसिस करो, क्या क्या हमारे प्रोजेक्ट में क्या क्या रिसोर्सेज लगे थे, क्या क्या चीज़ें लगी थी, कैसे कैसे कंप्लीट हुआ था प्रोजेक्ट, ये सारा पोस्टमार्टम करना बहुत ज़रूरी होता है। तो यही था इस वीडियो में। I hope आप समझ गए होंगे क्या होता है प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल, और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट वगैरह ऐसे सब्जेक्ट्स होते हैं, इसमें ज़रूर आता है, और मतलब फ्री का ही नंबर है एक तरह से। फ्लो, फ्लो चार्ट्स वगैरह थोड़ा यूज़ करना है इसमें अगर आंसर लिखोगे तो। और यार एक और बात बता दूं, मैं पहले ही वीडियो रिकॉर्ड कर चुका हूँ, उस टाइम क्या था ना पता, मेरा माइक ऑन नहीं था। मैं पूरी वीडियो रिकॉर्ड करने के बाद मैंने माइक देखा, माइक ऑफ था उस टाइम पे, मैं क्या बताऊँ। तो दोबारा मैंने रिकॉर्ड किया, तो I hope मैंने सारे पॉइंट्स कवर कर लिए होंगे। अगर कोई भी दिक्कत हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। लाइक अभी तक कर ही दिया होगा इस वीडियो को, नहीं किया तो लाइक मारो जाके। सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यह स्टडी का चैनल है, थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाएगा, सब्सक्राइब मार दो। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, have a nice day.